नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित को फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Hotel Management Helper YouTube channel पे। सो फ्रेंड्स, अभी स्टूडेंट्स के मेरे पास भर भर के बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका सेकेंडरी पासवर्ड जिनको नहीं पता है। आपको पता होगा जब ने जब आपने NCHM Counselling 2023 का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा था, वहाँ पे आपको आपसे दो पासवर्ड लिया गया था, मतलब आपने अपना दो पासवर्ड बनाया था, एक था प्राइमरी और एक था सेकेंडरी पासवर्ड। प्राइमरी पासवर्ड जो आप जो काम आता है आपको आपके पोर्टल में, आपके प्रोफाइल में लॉगिन होने के लिए, जो रोल नंबर और पासवर्ड देकर के आप एंटर करते हो। सेकेंडरी पासवर्ड आपका काम आता है गाइस चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉक लॉकिंग के लिए। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने पहले रजिस्टर कर लिया था, उन्होंने चॉइस फिलिंग के लिए छोड़ दिया था या फिर जो भी है, तो अब वापस से वो अपनी चॉइस फिलिंग को करना चाह रहे हैं या फिर चॉइस मॉडिफाई करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए उनका उनको चाहिए होता है सेकेंडरी पासवर्ड। या फिर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिन्होंने किसी और से अपना फॉर्म फिल करवाया है या फिर किसी साइबर कैफ़े से फॉर्म फिल करवाया है और उनको पता नहीं था कि उनका जो सेकेंडरी पासवर्ड है वो क्या है। तो अब उन लोगों को बहुत प्रॉब्लम आ रहा है गाइस, क्योंकि सेकेंडरी पासवर्ड डालना कंपलसरी है अगर आपको चॉइस फिलिंग करना है या फिर चॉइस लॉक करना है, और चॉइस फिलिंग बहुत ज़रूरी है आपका आपको किसी भी IHM में सीट लेने के लिए। तो यहाँ पे आपके पास अब सेकेंडरी पासवर्ड नहीं है, उसको फॉरगेट आप कर सकते हो। फॉरगेट कहाँ से करना है, कैसे करना है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। So guys, forget secondary password करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने NCHM Counselling में अपने पोर्टल में साइन इन कर लेना है। साइन इन यहाँ से आप अपने अपना रोल नंबर और पासवर्ड, साथ ही साथ जो सिक्योरिटी पिन है, इसको फिल करने के बाद सिंपली आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हो। साइन इन होते ही आपके सामने में आपका जो प्रोफाइल है जो वो ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ देख लोगे, यहाँ चॉइस फिलिंग पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपसे जो सेकेंडरी पासवर्ड है वो मांगा जाता है। अगर आपके पास सेकेंडरी पासवर्ड नहीं है तो आप यहाँ पे देख लोगे, यहाँ ऊपर में ये चेंज पासवर्ड जो है वो यहाँ पे दिया गया है। तो चेंज पासवर्ड पे सिंपली हम लोगों ने क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने में यहाँ पे change primary password, change secondary password and forgot secondary password दिया गया है गाइस। तो यहाँ पे फॉरगॉट सेकेंडरी पासवर्ड पे हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने में सिक्योरिटी क्वेश्चन आ जाएगा। अब आप याद करोगे जब आप रजिस्टर कर रहे थे ऑनलाइन तो वहाँ पे आपसे सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर मांगा गया था। तो जो भी आपने वहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर दिया है उसको आप प्रॉपर तरीके से सही से फिल करना, देन आपका जो प्रोसेस है वो हो जाएगा गाइस। यहाँ पे देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स को तो उनका सिक्योरिटी आंसर तक नहीं पता है, जिनको पता है, जिनको नहीं पता है भाई साहब उसके लिए, उनके लिए प्रॉब्लम है। आप एक बार प्लीज़ NCHM में कांटेक्ट करो, उनको मेल करो। अब वैसे स्टूडेंट जिनको आपका सिक्योरिटी आंसर पता है आप यहाँ पे फिल कर दोगे, देन आप सिंपली यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना गाइस। सबमिट करते ही आपके सामने में यहाँ पे कंफर्म के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे प्रोसीड करने के लिए सिंपली आपने येस कर देना है। जैसे ही आप येस पे क्लिक करोगे आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है फॉरगॉट पासवर्ड का वो होने लग जाएगा गाइस। अभी जो सर्वर है, अभी जब मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ तो अभी तक जो सर्वर है वो इशू चल रहा है, ये फॉरगॉट पासवर्ड वाला हो नहीं पा रहा। तो आप एक बार शाम में ज़रूर ट्राई करना, शाम में आप, आप एक बार ट्राई करोगे तो प्रोबेबली ये हो जाएगा और जो आपका पासवर्ड है वो फॉरगॉट हो जाएगा, सेकेंडरी पासवर्ड गाइस। सो यही था प्रोसेस, किस तरीके से आप फॉरगेट कर सकते हो पासवर्ड। होप के वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास, जिससे उनकी भी हेल्प हो जाए। एक बार शाम को जरूर ट्राई कर लेना आप ये फॉरगेट करने के लिए पासवर्ड को। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो NCHM counselling और Hotel Management से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। यदि हो कोई सवाल या देना चाहते हो कोई सुझाव तो आप हमें INSTAGRAM पे मैसेज करें, हमें फॉलो करें, करके आपकी मदद हमें खुशी होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।